दोस्तों, गुजरात इलेक्शन को लेकर जो Exit poll सामने आए हैं, जो नतीजे सामने आए, वो गोदी मीडिया में कुछ अलग तरीके के आंकड़े सामने आ रहे हैं। लेकिन आपसे जो ओपिनियन पोल लिया, जो आपकी राय ली और जो गुजरात पर जमीनी हकीकत था, उसके आधार पर अगर आप देखें तो गुजरात की जनता जबरदस्त तरीके से भाजपा से त्रस्त थी। और यही वजह रही है कि बीजेपी का जो गुजरात मॉडल है वो पूरी तरीके से फेल्योर लोगों के सामने नजर आया। हर एक मॉडल की पोल खुलती हुई नजर आई और Exit poll में गोदी मीडिया दिखा रहा है कि बीजेपी सरकार बना रही है, वापसी कर रही है, लेकिन सारे Exit poll, सारे सर्वे गोदी मीडिया के धरे के धरे रह गए हैं। क्योंकि जब हमने Exit poll की, जब हमने आपसे आपकी राय जानने की कोशिश की तो आपने अलग राय बताई और जैसे ही गुजरात इलेक्शन को लेकर Exit poll मीडिया का सामने आया, उसको लेकर भी हमने मंथन किया, हमने आपसे सवाल पूछा तो आपने उसमें ऐसा सवाल दिया जो काफी चौंका देने वाला है दोस्तों। जी हाँ, हमारे सर्वे में, The Nation के सर्वे में ये बताया जा रहा है, हमने आपसे पूछा कि गुजरात Exit poll पर क्या चैनलों का Exit poll 8 दिसंबर को गलत साबित होगा, धरा का धरा रह जाएगा जो गुजरात इलेक्शन को लेकर गोदी मीडिया Exit poll कर रहा है। तो आपके जो जवाब है दोस्तों वो हाँ है। आपके जवाब है कि सारे Exit poll धरा का धरा रह जाएगा, क्योंकि गुजरात में परिवर्तन की एक नई लहर देखने को मिल रही है। तो दोस्तों, इसमें जो परसेंटेज है गोदी मीडिया के Exit poll को लेकर, गुजरात के Exit poll को लेकर, वो ये है कि लोगों का कहना है, आपका कहना है इक्यानवे प्रतिशत से ज्यादा लोग कह रहे हैं कि सारे Exit poll गुजरात के जो गोदी मीडिया के जरिए दिखाए जा रहे हैं वो सब के सब धराशायी रह जाएँगे और नौ प्रतिशत लोग कह रहे हैं कि नहीं, जो गोदी मीडिया Exit poll दिखा रही है वही सही है। तो इस तरीके के तमाम रुझान आपके सामने है, आपको तमाम तस्वीरें दिखा रहे हैं कि लोग कमेंट करके कह रहे हैं कि सारे एग्जिट Exit poll जो है बीजेपी के खत्म हो जाएँगे, क्योंकि गुजरात में परिवर्तन की लहर साफ तौर पर नजर आ रही है। दोस्तों, आपको कुछ ट्वीट्स भी दिखा रहे हैं कि कैसे जो लोग हैं गुजरात Exit poll पर अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं और कह रहे हैं कि कांग्रेस यहां पर सरकार बनाती हुई नजर आ रही है। कटु वचन नाम के एक यूजर है, वो लिख रहे हैं कि गुजरात के Exit poll गलत साबित होंगे। Exit poll आने से पहले बता रहा हूं, क्योंकि गुजरात के वोटरों ने Exit poll वालों को भी गुमराह किया है, क्योंकि गांव के जो लोगों ने सबसे ज्यादा वोट किया है दोस्तों वो है कांग्रेस को। ऐसी खबरें सूत्रों के मुताबिक इंटरनल सर्वे में भी सामने आया था, क्योंकि इस बार वोटिंग परसेंटेज जो है बीजेपी की बहुत घटी हुई नजर आई है। उसके बारे में भी पूरा विस्तार से बताएँगे, लेकिन पहले कुछ ट्वीट पर आपको नजर दिखाते हैं और आंकड़े पर भी। जय हिंद नाम के एक पेज से ट्वीट किया गया कि make take Told tenth on November. BJP 26 से 28 सीट और कांग्रेस 44 से सीट और आम आदमी एक से दो सीट पर ही सिमट कर रह जाएगी। इस मेरे बात को लिख लीजिए। तनवीर शेख लिखते हैं कि जो झूठ कब तक झूठ बोलेगा, देश को कब तक गुमराह करोगे तुम लोग। गोदी मीडिया को ये बताया जा रहा है कि सीधे तौर पर जो जमीनी हकीकत है वो ये है कि गुजरात की जनता बीजेपी को नहीं पसंद कर रही थी और वोट भी उसी तरीके के पड़े हैं। प्रभाकर मिश्रा जो है ई ट्वेंटी फोर के पत्रकार, वो लिख रहे हैं कि मतगणना के दिन तीनों जश्न मनाएँगे, एक गुजरात में, एक हिमाचल में और एक दिल्ली में। यानी कि इनका जो बात है वो तीनों तरीके से कह रहे हैं कि तीनों जो है अलग-अलग तरीके से जश्न मनाते हुए नजर आएँगे। अब आप देखिए दोस्तों कि किस तरीके से खबरें सम, समझ में आ रही है, कैसे खबरों को तोड़ मरोड़ कर दिखाया जा रहा है, बताया जा रहा है। हालाँकि गुजरात नाक का सवाल है और अगर नाक का सवाल में गोदी मीडिया इस तरीके की हरकत करनी शुरू कर देगी तो पूरी तरीके से जो है बीजेपी के लिए काफी ज्यादा नुकसानदायक साबित हो सकता है। क्योंकि आपको बता दें दोस्तों कि गुजरात में दूसरे चरण के मतदान में भी वोट प्रतिशत नहीं बढ़ पाया बीजेपी का। चुनाव आयोग के मुताबिक शाम पांच बजे तक दूसरे चरण में अंठावन दशमलव सत्तर फीसदी मतदान हुआ है। हालाँकि अंतिम प्रतिशत देर रात संशोधित होगा, लेकिन उसके साठ फीसदी से ऊपर जाने के अनुमान नहीं है। पहले चरण में तिरसठ दशमलव चौदह फीसदी मतदान हुआ था। दूसरे चरण में मतदान प्रतिशत बढ़ाने के लिए तो चुनाव आयोग ने शनिवार को बड़ी मेहनत की थी, लेकिन उम्मीद के हिसाब से दूसरे चरण में प्रतिशत नहीं बढ़ा। कम प्रतिशत को क्या खतरे की घंटी मान ली जाए बीजेपी के लिए, क्योंकि मतदान का कम प्रतिशत शहरी या सेमी अर्बन इलाकों में रहा। इन इलाकों को बीजेपी का गढ़ माना जाता है। इस तरह 2022 में मतदान के प्रतिशत 2017 के बराबर भी नहीं पहुंच पाया है। इसका एक अर्थ ये भी निकलता है कि शहरी मतदाता इस बार भी वोट डालने कम तादाद में गया है। तो क्या उसे राजनीतिक दलों से नाराजगी मानी जाए? ऐसे में लोगों की पहली नाराजगी तो सत्तारूढ़ दल यानी कि बीजेपी से ही होती है। लेकिन 8 दिसंबर को सही तस्वीरें सामने आएँगी कि शहरी इलाकों ने बीजेपी को कितना साथ दिया, बीजेपी का कितना सपोर्ट किया। जो रैली, जो सभाओं में हेलो मोदी जी, हाय मोदी जी और मोदी मोदी किया जा रहा था, वो कितना सही है और कितना असरदायक है। क्योंकि 2012 और 2017 के गुजरात विधानसभा चुनाव से अगर तुलना की जाए दोस्तों तो 2012 में बीजेपी को शहरी क्षेत्रों से ज्यादा बढ़त मिली थी, लेकिन 2017 में उसे शहरी क्षेत्रों में 2012 के मुकाबले बढ़त नहीं मिल पाई, जबकि कांग्रेस ग्रामीण इलाकों में लगातार बेहतर प्रदर्शन कर रही है। 2012 में सबसे ज्यादा यानी कि इकहत्तर दशमलव बत्तीस फीसदी मतदान हुआ था, जबकि अड़सठ दशमलव इकतालीस फीसदी मतदान जो है वो हुआ था। गुजरात की एक सौ बिरासी विधानसभा सीटों में नवासी सीटें ग्रामीण और चौरासी सीटें शहरी मानी जाती है और 2017 में बीजेपी ने शहरी इलाकों में तिरसठ सीटें जीती थी, जबकि ग्रामीण इलाकों में मात्र 36 सीटों पर ही उसको जीत हासिल हो चुकी थी और 36 सीटों पर ही सिमट गई थी। 2022 के विधानसभा चुनाव में जो पहले चरण में मतदान हुआ, उसमें आदिवासी और ग्रामीण इलाकों के मुकाबले शहरी इलाके वाले मतदान पंद्रह फीसदी कम वोट डालने गए थे और पहले चरण में नवासी सीटों के लिए वोट डाले गए थे। सौराष्ट्र क्षेत्र में 2017 में कांग्रेस ने बीजेपी को पीछे छोड़ दिया था, जहां लगभग 75 प्रतिशत सीटें ग्रामीण इलाकों में आती है। 2012 में बीजेपी के इस क्षेत्र में चौवन और में से 35 सीटों पर जीत हासिल हुई थी और 2017 के चुनाव में ये घटकर 23 तक सिमट गई थी। और 2017 के परिवर्तन ने बताया था कि बीजेपी को ग्रामीण इलाकों में बड़ा झटका लगा था, क्योंकि ग्रामीण इलाकों के जो लोग हैं वो बीजेपी के साथ नजर नहीं आ रहे थे। उत्तर गुजरात की 90 फीसदी सीटें ग्रामीण ही है। दक्षिण गुजरात में ये आंकड़ा महज 50 प्रतिशत है। सौराष्ट्र और मध्य गुजरात के लिए ग्रामीण सीटों का हिस्सा पचहत्तर प्रतिशत और तिरसठ प्रतिशत है। उत्तर गुजरात और सौराष्ट्र की ग्रामीण सीटों पर कांग्रेस बीजेपी से आगे रही थी और ऐसे में अनुमान लगाया जा रहा है कि इस बार भी कुछ इसी तरीके से बीजेपी को पछाड़ते हुए कांग्रेस जो है अपना दबदबा बनाती हुई नजर आ रही है। और जैसा कि मैं कह रही हूं, जनता जो कह रही है, जो आप कह रहे हैं, उसमें यही है कि इस बार कुछ अलग होने वाला है गुजरात में। जो 27 साल का शासन है, वो 27 साल का शासन इस बार खत्म होते हुए परिवर्तन की ओर लोग जो है वो तब्दीलियां दिखाई दे रही है। और यही वजह रही है कि हमने जब आपसे पूछा, हमने जब आपसे सवाल किया और हमने जब आपसे Exit poll में पूछने की कोशिश की कि आप किसे चाहते हैं, आपकी क्या राय है, तो आपने हमें वही बताया जो हकीकत गुजरात की सरजमी पर बताई जा रही थी, जो गुजरात के लोग कह रहे थे। और यही वजह रही है दोस्तों कि बीजेपी को आज तगड़ा झटका लगा है और तगड़ा झटका लगने की वजह से बीजेपी क्या करती है, आगे की क्या प्लानिंग है, क्या रणनीति है, ये तो वक्त आने पर पता चलेगा। फिलहाल तो हम जो आंकड़े उसी आंकड़े के हिसाब से आपको बता रहे हैं कि जो गोदी मीडिया का Exit poll आपको दिखाया जा रहा है गुजरात को लेकर, उसको लेकर अनुमान और अंदेशा तमाम यूजर्स लगा रहे हैं और कह रहे हैं कि ये सब बकवास किया जा रहा है। गोदी मीडिया एक ना एक पार्टी को तो जीत हासिल करके दिखाएगी और इसमें गुजरात तो सबसे अहम सीट माना जा रहा है, तो इसमें बीजेपी को जीतता हुआ दिखा रही है। और दोस्तों आपको क्या लग रहा है हमें एक बार फिर से कमेंट करके बताइए, क्योंकि आपकी राय सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप जनता है, आप डिसाइड करेंगे कि कौन कुर्सी पर रहेगी और कौन नहीं रहेगा। तो आप हमें बताइए कमेंट करके कि गुजरात में क्या सत्ता परिवर्तन होने वाला है या फिर से वही विकास की छड़ी घुमाई जाएगी। दोस्तों इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ The Nation को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।